हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका paper hacker channel में। और आज मैं आपके लिए जो मैंने पिछली क्लास में करवाया था Ode to a nightingale, इसका दूसरा स्टेंजा लेकर आया हूं। ठीक है, तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। इसके राइटर हैं जॉन कीट्स। ठीक है, तो पढ़ना शुरू करते हैं दूसरे वाला स्टेंजा हमारा। O for a draught of vintage that hath been. ठीक है, यहाँ जो कीट्स जो हैं, जो हमारे राइटर हैं, वो एक तरह की ड्राउट मीन्स पीना, पीना चाहते हैं एक वाइन। क्या पीना चाहते हैं? एक वाइन। विंटेज पुरानी, पुराने दिनों की। That hath been cooled a long age in the deep delved earth, जो पृथ्वी के अंदर एक गड्ढे में ठंडी रखी हो, बहुत दिनों से, बहुत समय से रखी हो ठंडी एकदम, पृथ्वी के एक गड्ढे कर, पृथ्वी में गड्ढा करके बहुत दिनों से रखी गई हो, एक ऐसी तरीके की एक वाइन जो है वो पीना चाहते हैं। Tasting of flora and the country green, उसको, किसको, उस वाइन को पीने के बाद पोएट को ऐसा लगेगा कि वह उन फूलों के, वह उन फूलों को ही टेस्ट कर रहा है जिस फूलों से वह बनी हुई है। एंड the country green, और उसको उस कंट्री के पेड़ों की क्या होगा, याद आएगी। Dance and provincial song and sunburnt mirth, यानी कि नाचते हुए, गाते हुए, एंड प्रोविंशियल सॉन्ग यानी कि कोई एक क्षेत्रीय सॉन्ग, क्षेत्रीय एक गाना, एंड सनबर्न्ट मर्थ, और जो सूर्य की किरणें उस भूमि पर पड़ती हैं, उन किसानों पर पड़ती हैं, उनसे उनको, उससे उनको उनकी याद आएगी। ठीक है, रेफरेंस सेम एज अबव, यानी कि जो पहले वाले स्टेंजा में करवाया था वही रेफरेंस रहेगा इसका, और वही कॉन्टेक्स्ट रहेगा कि these lines have been taken from the lesson. ठीक है, पोएम। ओके, एक्सप्लेनेशन देख लें, ठीक है। The poet is captured by the sweetness of the song, यानी कि जो पोएट है, कवि है, इज कैप्चर्ड, उसको जकड़ लिया है, पकड़ लिया है कि बाय द स्वीटनेस, जो मधुरता है उस गाने की। He feels as if he had drunk some opiate और the water of Lethe. वह ऐसा महसूस करता है, उसको ऐसा लग रहा है कि जैसे कि उसने पी लिया हो कोई सोम रस, कोई रस या फिर जल, किसका? लीथ रिवर का। द रिवर ऑफ फॉरगेटफुलनेस, जो भुलाने वाली नदी है, जिसका पानी पीते ही हमारी जो स्मृति है वो गुम हो जाती है। ही इज टू हैप्पी, वह बहुत ही ज्यादा खुश है। इन द बर्ड्स हैप्पीनेस, पक्षियों की ही खुशी में वो भी बहुत ज्यादा खुश है। In the world of beechen green, in the world of beechen green, beechen क्या होता है? बीचन ग्रीन एक जगह है, यानी कि बीचन ग्रीन जैसे दुनिया की एक जगह में the nightingale is singing of summer, जो नाइटिंगेल है, बुलबुल है, वो गा रही है ऑफ समर, गर्मी क्या, इन फुल थ्रोटेड केस is, अपने पूरे गले से, यानी कि गर्मी के मौसम में जो नाइटिंगेल है वो गाना गा रही है फुल थ्रोटेड, पूर्ण रूप से, पूर्ण गला भरे हुए, ईज और सरलता से। The poet longs to migrate to the blissful world of the nightingale, जो पोएट है वो दूर होना चाहता है किससे? खाना बदोशी से। किससे? माइग्रेट मीन्स होता है आपका खाना बदोशी, खाना बदोशी से दूर होना चाहता है टू द ब्लिसफुल वर्ल्ड, एक ब्लिसफुल, एक सौभाग्यपूर्ण वर्ल्ड की ओर, ऑफ द नाइटिंगेल, किसके? बुलबुल के संसार की ओर। Keats expresses a very strong desire to drink a wine. Keats जो है वो जताता है अ वेरी स्ट्रॉन्ग डिजायर, एक बहुत ही तगड़ी इच्छा, यानी बहुत ही मजबूत इच्छा जताता है, टू ड्रिंक पीने के लिए, आ वाइन एक वाइन, दैट जो has been stored in cooled for a long time, जो अंदर रखी गई हो और ठंडी बहुत समय से, अंडर the earth पृथ्वी के भीतर, ठीक है। The aid of wine is sought, यानी कि वाइन की सहायता से, वाइन की सहायता से वह माँगता है, so as to escape with the nightingale from this world of fever. वह वाइन की सहायता से माँगता है, यह बताता है कि वह इस दुनिया से दूर होना चाहता है, विद the Nightingale, Nightingale यानी कि बुलबुल के साथ, from this world of fever, इस बीमारी की दुनिया से, and fret to the world of ideal beauty, और झल्लाहट वाली इस दुनिया से, ऑफ आइडल ब्यूटी, जो बात करती है किसकी, आइडल सुंदरता की, आदर्श सुंदरता की। Keats thinks of a wine, Keats एक ऐसी वाइन के बारे में सोचता है, that will recall to his mind the choicest flower, जो उसको याद दिलाएगी किसकी, चॉइसेस फ्लावर्स, जिससे वो वाइन बनी हुई है, जिन चुने हुए फूलों से वह वाइन बनी हुई है, that have been used in the making of it, जो इसको बनाने में लगे हुए फूल हैं, ठीक है, जिनका यूज हुआ है। This wine will also remind him of the green countryside, यह जो वाइन है उसको यह भी याद दिलाती है इस चीज का भी, of the green countryside, हरी भरे उसके गाँव का। And also of the dancing music merry making feasting of the sunburnt peasants, और उनकी भी याद दिलाती है जो नाचते हैं गाते हैं, मैरी मेकिंग बनाते हुए, फीस्टिंग ठंडा करती है, किस, जो ठंडा करती है किसको, ऑफ the sunburned peasants. ये वाइन उसको, पोइट को ये याद दिलाती है कि कैसे सनबर्न्ड यानी कि जो सूर्य की किरणें हैं और जो पीजेंट्स, पीजेंट्स मीन्स होते हैं किसान, किसानों पर पड़ती है तो वो उनको वाइन को, वाइन उनको क्या करेगी, ठंडक दिलाएगी। जो जमीन के अंदर गड़ी हुई वाइन निकलेगी और किसान पिएंगे नाचते हुए गाते हुए, तो वो उनको क्या कर देगी, ठंडा कर देगी, धूप का उन पर प्रभाव ज्यादा नहीं पड़ेगा। ऑफ प्रोवेंस, उस क्षेत्र के, which is famous for its jollity fun and wines, जो इसी के लिए प्रसिद्ध है, for its jollity fun and wines. Jollity means चहल पहल, फन आनंद और वाइन्स के लिए। The poet refers to the regions of southern France और नॉर्दर्न इटली। जो पोएट है वो रेफर्स यानी कि बतलाता है to the regions of southern France और नॉर्दर्न इटली, यानी कि जो उन लोगों के बारे में, उन धर्म, उन धर्म के बारे में बताता है, उन लोगों के बारे में बताता है जो साउदर्न फ्रांस से हैं, दक्षिणी फ्रांस से हैं और उत्तरी इटली से हैं। Which are wine producing provinces, जो कै-, किस प्रकार के क्षेत्र हैं, वाइन प्रोवाइडिंग यानी कि वाइन उत्पादन करने वाले क्षेत्र हैं। प्रोविंशियल सॉन्ग, उनका एक प्रोविंशियल सॉन्ग है जो रिफर्स यानी कि बताता है to the songs of the providers और मिनिस्ट्रेल्स ऑफ प्रोविंस, जो बताता है किसको, अत्याचार करने वालों को, और मिनिस्ट्रल्स यानी कि इसका मतलब होता है जो लोग अत्याचार करते हैं ऑफ प्रोविंस उस क्षेत्र पर। The southern portion of France, जो दक्षिणी प्रांत है फ्रांस का, along the Mediterranean, Mediterranean sea के साथ जो जुड़ा हुआ है। The sun being quite strong in southern France, जो सूर्य की किरणें हैं वो बहुत ही अत्यधिक पड़ती हैं, बहुत ज्यादा तेजी से पड़ती हैं, किस पर, साउदर्न फ्रांस पर और northern Italy. The grape gatherers, gatherers are sunburnt, जो किसान लोग हैं वहां के, जो कार्यकर्ता हैं, आर सनबर्न्ड, वो धूप से क्या होते हैं, जल जाते हैं। According to Robertson the people are not mentioned at all, जो लोग हैं उनके बारे में नहीं बताया जाता है कभी भी। येट this phrase, और इस फ्रेज में भी नहीं बताया गया है सनबर्न्ड मर्थ, जो बताया गया है सनबर्न्ड मर्थ में। Conjures up a picture of Mary, और दिखाती है पिक्चर्स ऑफ मैरी, शादी की, उनके विवाह की पिक्चरें दिखाती है। लाफिंग सनबर्न्ड पीजेंट्स, और जो खिली धूप में भी हँसते हुए किसान हैं उनको दिखाती है। As surely as could a long and elaborate description, और जिसका एक बहुत ही सच्चा सा और एक काफी लंबा सा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। The reference to the wine also shows Keats sensuousness. जो रेफरेंस है, जो रेफरेंस है किसका, वाइन का, वो दिखाता है यह भी कीट्स सेंसुअसनेस, कीट्स की कामुकता को भी दिखाता है। Poet is caught in the pleasures of the vintage and carefree pleasures. Poet जो है उसको, पोइट जो है पकड़ा गया है, यानी कि पोइट्स यहाँ पर यह बताते हुए पकड़ा भी गया है in the pleasures of vintage की पुराने दिनों में क्या आनंद होता था, एंड केयर फ्री प्लेजर्स, और किसी भी चीज की चिंता नहीं थी, केवल आनंद ही आनंद था। ठीक है, तो आज हमने ये दूसरा वाला स्टेंजा इसका कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, इसके जो जो इम्पोर्टेंट स्टेंजाज हैं वो मैं आपको करवा रहा हूँ इस चैप्टर के। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को हमारी लाइक ज़रूर करें। ठीक है, और जैसा मैं पहले आपको बताता आ रहा हूँ कि अपने साथियों तक जहाँ तक हो सके आप इस वीडियो को शेयर करें। ठीक है, तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।